सो, और दोस्तों कैसे हो आप लोग? सो, आज हमारे नए वीडियो में हम एक्चुअली डिस्कस करेंगे जीप 2022 मॉडल के बारे में जो मैं ऑलमोस्ट काफ़ी वक्त हो गया यूज़ करते हुए। एक्सपीरियंस इससे लेकर मैं आज शेयर करूंगा आपको जो मेरा ट्रू एक्सपीरियंस है। कंप्लीट रिव्यू तो चैनल पर बहुत आपने देख रखा होगा। मेरा एक्सपीरियंस इस गाड़ी को लेकर जो ये पेट्रोल इंजन है और ये आपको मिल रहा है लिमिटेड एडिशन जो मेरे पास है। एंड नो डाउट यार जब गाड़ी को मैं लेकर आया इसका इंटीरियर देखकर इसका ओवरऑल लुक एंड ऑल देखकर बाहर से अंदर लोगों ने बहुत प्रेज़ किया। बट जो मेरा पर्सनल ओपिनियन इस गाड़ी को यूज़ करने में दिक्कत मेरे को फेस हुई ना यार। सबसे पहली बात लिमिटेड एडिशन में वायरलेस चार्जर नहीं होता है तो यार आप अलग से खरीद के लगाओ तो बात अलग है बट यार होना चाहिए था। तीस लाख रुपया ऑलरेडी आप लगा रहे हो और उसके साथ अगर आप देखोगे यार भाई 360 डिग्री कैमरा नहीं है इसमें आपके पास। और क्योंकि ये जियो जो भी यूएस वाली गाड़ियाँ ये हैं इसमें आपको उल्टे साइड में आपका इंडिकेटर एंड ऑल होता है लाइट्स एंड ऑल बहुत डिफ़िकल्टी फेस होती है अगर आप कोई दूसरी गाड़ी चला रहे हो और उसके बाद इस गाड़ी में अगर आप आ रहे हो उसको चलाने के लिए, क्योंकि आप हंड्रेड परसेंट गलती करोगे और दूसरा आप वो यूज़ कर लोगे। और एक आप अगर देखोगे तो इसमें जो सीट बेल्ट है ना, इस सीट बेल्ट को लगाने के लिए इतना डिफ़िकल्टी होता है, इतना छुपा के लगाए हैं कि लिटरली अगर मैं तो तब भी उतना मोटा नहीं हूँ, लेकिन अगर मेरे से कोई थोड़ा ज़्यादा मोटा आदमी हो तो शायद ना लगा पाए। और मैं आपको एक और कुछ चीज़ बताता हूँ, अच्छा ही है ये नहीं कह रहा हूँ, बट स्टिल कुछ ऐसी कमियाँ जो बहुत बेसिक है, जो इतने बड़ी गाड़ियों गाड़ी को, इतने बड़े ब्रांड को समझना चाहिए था और इन चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करना चाहिए था। गियर लीवर की अगर हम बात करें, नो डाउट ये सब बहुत एक अच्छा फिनिश के साथ दिया है, एक पियानो फिनिश एंड ऑल आपको सब कुछ मिल जाता है। ये लेदराइट फिनिश, ये नीचे जो मेटलिक फिनिश है, ये सब भी बहुत प्यारा देखने में लगता है। बट ऊपर आपको पैनोरामिक सनरूफ मिल जाता है, सिटिंग कंफर्ट आपको अच्छा मिल जाता है। नो डाउट चीज़ें हैं इसमें आपको आ, अगर आप कुछ इन कमियों के साथ चलना चाहो और ठीक है कि भाई चल जाएगा उस सेगमेंट में, उस तरह से सोचो तो चल जाएगा। बट यार आज के डेट में ना इतना पैसा लगाने के बाद अगर मैं लग्जरी सेगमेंट की गाड़ी ले रहा हूँ तो 360 डिग्री एंड ये सब थोड़ा सा ना चाहिए होता है। और अगर आप गाड़ी का बाहर से देखो तो ये जो कलर है, हर आप ऊपर ओवरऑल लुक देखो, ये जो मेरा काइंड ऑफ ग्रीनिश लुक है बहुत फेमस हुआ था। ये आपका टाटा ने भी लॉन्च किया, ये कलर आपका महिंद्रा ने भी लॉन्च किया। इस कलर का काफ़ी डिमांड मार्केट में रहा। और यस नो डाउट इसका रोड प्रेजेंस है काफ़ी अच्छा, लोगों ने कलर को देख के कहा। एंड बट यार मतलब ड्राइविंग एक्सपीरियंस की मैं बात कहूँ ना तो मैं थोड़ा मिस करता हूँ। मैं अपनी किया सेल्टोस जीटी लाइन को ज़्यादा इंजॉय करता हूँ वाइल ड्राइविंग, because उसमें मुझको ज़्यादा ज़्यादा पावर फील होता है। इसमें मुझको पेट्रोल इंजन में डीजल का नो डाउट पावर है, बट इसमें मुझको थोड़ा सा वो लैग फील होता है। थोड़ा सा एक बार स्पीड पकड़ लेता है उसके बाद दिक्कत नहीं होता है। एंड यस uh, कोई बैठता है और जिस तो वो ये मेरे को प्रेज ज़रूर करता है, भाई क्या गाड़ी है, क्या इंटीरियर है। इसका जो आप इंटीरियर देखोगे ना, जो ये आपका लेदर का फिनिश है ये, और ये जो आपका लेदर सीट वाइट टोन में है, ये एक बहुत ही अच्छा एम्बियंस क्रिएट करता है इस गाड़ी में। इसका भी लोगों ने मुझे प्रेस किया कि नो डाउट अच्छा है गाड़ी का interior and all, but personally मैं जानता हूँ जो कुछ चीज़ें जीप मिस करती हैं, नॉर्मली तो मैंने रिसेंटली चैनल स्टार्ट किया है, जीप मेरा क्या सुनेगा <laughs> अभी, बट हाँ अगर जो अगर कभी ये वीडियो जीप वाले देखते हैं या जल्दी कोई और क्रिएटर ये बात को समझता है तो यार जीप को ये चीज़ इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। आपने मेमोरी फंक्शन तो दे दिया, लेकिन आप कैसे भूल सकते हो कि भाई वायरलेस चार्जिंग एक आज के डेट का इंपॉर्टेंट नीड है। आपने Bluetooth Apple Play and car Play दे दिया, बहुत अच्छी बात है, बट कुछ छोटी मोटी चीज़ें जो इसमें डिस्कम्फर्ट फील कराती हैं वो सब चीज़ें शायद इसमें होनी चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसकी सस्पेंशन से रिलेटेड अगर मैं कहूँ तो नो डाउट अगर आप हाईवे पे चला रहे हो तो आपको कॉन्फिडेंस रहेगा, सस्पेंशन बहुत अच्छा फंक्शन करता है। बट जब मैं इसको normal day to day road पर चलाता हूँ, सिटीज़ में चलाता हूँ, तो मुझको थोड़ा सा सस्पेंशन में ना बहुत ज़्यादा जर्क जैसा फील होता है, जैसे कि गाड़ी का सस्पेंशन लूज छोड़ रखा है, स्टिफनेस कम है, झूल जाती है गाड़ी काइंड ऑफ। यार वो मेरे को ख़राब लगा। हमेशा मैं हाईवे पे तो नहीं चलाने वाला ना। और अगर आपको मेरा experience जानना हो, इससे रिलेटेड और जानकारी जानना हो, तो I am always there friend. Comment करके पूछो कि क्या इस गाड़ी में आपको जानना चाहते हो, वो मैं आपको बताऊंगा। सो that कि अगर आप इस गाड़ी को प्लान कर रहे हो 2023 में तो आपको शायद उसमें थोड़ा सा हेल्प मिल जाए। Thank you guys, let's see you again in the next video. और किया सेल्टोस का कंप्लीट वीडियो भी आने वाला है, तो be there and watch it.